का मोहताज नहीं है बलकि देश को आजात कराने वाले एक स्वतनता सिनानी का परिवार है और अपनी मांगों को लेकर कई दिनों से तहसील के बाहर अपने परिवार के साथ धरने पर बैठा है जो प्रिशासन ने इस परिवार से वादे किये थे पर इस परिवार को क्या पता था कि देश को आजात कराने की एहम भूंका निभाने वाले इस परिवार के साथ इस तरीके का अन्याय प्रिशाशन करेगा प्रिवार का कहना है देश को आजात कराने में हमारे परिवार का एहम रोर लहा लेकिन प्रिशाशन ने हम लोगों को इतना मजबूर कर दिया कि आख चटाई लेका बैठी हूँ था यहाँ तशील के सामने रोड में पढ़े रहते हैं रोटी खाएंगे गराने तक कोई बेवास्ता सरकार ने हम लोग को नहीं करा जबकि हमारी ससुर जेल में थे उन्हीं के जगा जमीन हम लोग को नहीं मिल रहा है कहां जाएंगे चटाई लेक अंग्रेजनों से मुक्ती मिल जाएंगे लेकिन हमत दिखाई दहरा है कि हमें मुक्ती नहीं मिली है हम तो उसी हाल में उनकी सजा साथ साल कुई साथ बेश जुर्माना हुए हैं और हमें आज तक कोई जमीन प्रदान नहीं करें लोग हैं तो हमारे लिए तो ऐसे ही लगता हैं कि हमेरेज लोगों बैठे हैं और यहां